जोधा मतमेले रंग पे कोई दाग नहीं दिखता पर जो रंग सफेध हो वो चूने भर से मेला हो जाता है तुम बहुत पाक और नेक हो आइंदा ऐसा कोई कदम मत उठाना जिससे तुम्हारी शान और शराफत को ठेस पहुचे आज तक तुमने जो भी किया आमेर के लिए एक मिसाल है और आगे भी ऐसा ही कुछ करना कि ये मिसाल कायम रहे जी अम्मी चान हम स्विकार करते हैं कि हमसे गलती हुई परन्तु उस वक्त हमारी मनोदश्य ऐसे हो गई थी कि हमें कुछ समझ नहीं आ रहा था हमें लगने लगा था कि ना ही संसार हमारे लिए है और ना ही हम संसार के जिन्दगी में ऐसे पल आते हैं बेटा जब इनसान को जिन्दगी बेमानी से लगने लगती है हम भी इस दोर से गुजर चुके हैं पर ऐसे में जिन्दगी का साथ छोड़ कर जाने की कोशिश करना ना ही आमेर की बहातुर बेटी की आन के मताबिक है ना ही आकरा क की बेगम की शान के जलाल अब तुम्हें बतोर बेगम लोटा कर लाया है हम चाहेंगे कि अब इस ओधे की शान तुम बनाए रखो परन्तु अम्मी जान आपको रुकया बेगम को कैसे पता चला की शेंजा ने हमें उस कक्ष में रखा था नहीं जानते थे हमें सिर्फ इतना पता था कि जलाल की जिन्दगी को खत्रा है क्या और हम पीर साहब के हिदायत के मताबिक काम कर रहे थे जब परवर्दिगार चाहे तो इनसान क्या कर सकता है किसमत देखो जोधा तुम जलाल का साथ छोड़ कर जाना चाहती थी अब जलाल के साथ तुम्हें अजमेर जाना होगा पर अम्मी जान हम ये तुम्हें हमने नहीं चुना जोधा तकदीर ने चुना है और इनसान तकदीर से भले ही लड़ने की कोशिश करे जीत नहीं सकता क्या सोचने लगी जोधा ये जानते हुए भी कि तुम्हारे और जलाल के बीच कुछ भी ठीक नहीं है एक मा होने के नाते हम तुमसे दरख्वास्त करते हैं कि हम जाएंगे अम्मी जान नियतिया भागे के अदिश से नहीं हम अजमेर जाएंगे आपकी प्रसंता के लिए जीती रहो खुदा का शुकर है जोधा बेगम उसने आपको महफूज रखा आप से ही सलामत वापिस आगई और फिर परवर्दिकार ने आपको शेहनशा के साथ अजमेर शरीफ जियारत अधा करने का मौका अधा फरमाया सलीमा बेगम हम वहाँ पर केवल अम्मे जान के खुशी के लिए जा रहे हैं ऐसा मत कहिए जोधा बेगम जब आप दूआ करते हैं तो दूआ दिल से करती है आप भी तो हर रोज सुभा पूजा दिल से करती है ना ये बात तो आप भी मानती होंगे कि दुआ वो ही कुबूल होती है जो दिल सिखे जाती है और हमारी बात माने तो आप अजमेर शरीफ तब ही जाएं जब आप दिल से दुआ मांगें अमिजान का दिल रखने के लिए नहीं असलाम वालेकुम शेहनशा अलेकुम असलाम सब खेरियत सलीमा वेगम रहिम ने कोई नई शरालत तो नहीं की अल्हा की फजल और आपकी महरवानी से सब ठीक है अब हमें इजाज़त दे परिंदों को सिर्व भूख ही नहीं लगती है जोधा वेगम प्यास भी लगती है इनसान अगर कोई काम अपने हाथ में ले तो उसे मकमल करना चाहिए अधुरा नहीं छोड़ना चाहिए कुछ लोग तो दूसरों के जीवन कोई अधुरा कर देते हैं शेहनशा ताना मारना और बहस करना कोई आप से सीखे चोधा वेगम बहराद आप तो हमसे बे इंतहा नफरत करती है पिर आपने हमारे साथ अजमे शरीव जाने से इंकार क्यों नहीं किया अम्मी जान चाहती है कि हम जाए इसलिए हम मतलब आप हर काम हमारी अम्मी जान की मरसी और उनसे इजासत लेके करती है ठीक वैसे ही जैसे आपने मेल से गायब होने की सूची तो क्या आपने ने बताया था कि आप कहां जा रही हैं क्या करने वाली हैं जोदेविक हम अम्मी जान के हम भी बहुत इस्दत करते हैं और फकीर साफ की बात पर भी लेकिन आप वो आखरी शक्षेत होंगी जिससे हम अपने ले दुआ मंगवाएंगे जिस दिल में हमारी ले अतने नफरत भरी हो उसमें दुआ की जगा ही नहीं होगी इसलिए मुझाते हैं कि आप अजमे शरीव जाने से इंकार करते हैं रुकिए इस सल्टनत के शेहनशा हैं आप दरवशक्ति शाली और इतनी छोटी सी बात अम्मी जान तक पहुचाने के लिए आपको हमारी सहिता क्या वशक्ता क्यो है आप स्वयम ये बात अम्मी जान से नहीं कह सकते हैं कहें आपको ये तो नहीं लगता कि हम अपनी अम्मी जान का सामना नहीं कर सकते हैं आपके बारे में तो हमें नहीं पता परन्तु हम अम्मी जान को ना नहीं कह सकते हैं और रही बाद हमारी मन से प्रात्ना करने की तो वो हम करेंगे क्योंकि हमारा मानना है यदि राजा स्वस्त और सुरक्षित रहेगा तभी प्रजा सुरक्षित रह पाएगी और एक बेगम होने के नाते हम अपनी प्रजा के लिए प्रात्ना अवश्य करेंगे जब से जलाल ने जोधा बेगम से निकाह किया है एक तमन्ना थी कि दोनों अजमेज जाकर माथा टेके और देखो आज अल्ला ने खुद दोनों को बुलावा भेजा है जब जलाल जोधा को निकाह करके लाया था तब से यही चाहते हैं कि दोनों साथ हों लेकिन वो दोनों साथ ही तो हैं भावी जान वो सिर्फ पास है गुलवदन बेगम साथ नहीं लेकिन अब ये लगने लगा है कि खुदा ने उन दोनों के साथ चलने के लिए रास्ता बना दिया है इंशाल्ला आज नहीं तो कल ये दोनों साथ भी होंगे और पास भी अगर इंसान अपने कदम संभाल कर नहीं रखता है तो अकसर फिसल जाता है जो धावेकम कभी कभी यदी काटा पैर में लग जाए तो दोश पैरों का नहीं होता है बलकि उन हाथों का होता है जिसने काटे बिच्छाए हो जलाल जोधा पहली बार आपके साथ चा रही है हम जानते हैं कि आप अपनी जिम्मेदारियों को बखू भी समझते हैं लेकिन फिर भी कहेंगे जोधा बेगम का खयाल रखना शहनशा जलाल और जोधा शाधी के बाद पहली बार अकेले आगरा से बाहर जा रहे थे लेकिन उस वक्त खुड नहीं जानता था कि अजमेर शरीफ का ये सफर उनकी जिन्दगी का सफर बदलने वाला था फिलाल दोनों जा तो साथ साथ रहे थे पर अपनी मर्जी के खिलाफ तुम्हें ग्यात है क्या शहनशा ने अपना खेमा कहां लगवाया है हमें भय है कि आज रात्री को शहनशा ने अपना खेमा अलग से नहीं लगवाया है वो आज रात्री हमारी खेमे में वैतित करना चाते हैं हम तो उनसे इस पष्ट कह देंगे कि हमें ये स्विकार नहीं है चाहे कुछ भी हो चाहे हम एक एखेमे में शेहजा के साथ रात्री नहीं वैदित कर सकते हैं ऐसा नहीं है रानिशा आप बिना कोई जानकरी के इतनी दुखी क्यों हो रही हैं हो सकता है ऐसा ना हो हमें ये समझ नहीं आ रहा है कि तुम क्यों उनका पक्ष ले रही हो आज तक दया और करूना की एक भी जलक नहीं देखिया हमने उनमें हमें पता है कि वो क्या कर सकते हैं हम अभी उनसे बात करते हैं कहिए हम आपको इस पश्ट कहते न चाहते कि हम आपके साथ एक ही खेमे में रात्री नहीं वेतित करना चाते और आप बल पुर्वक अपनी च्छाह हम पर लाद नहीं सकते हैं इस हसी का क्यार थे इसका मतलब यह है कि आप में सब्र की बहुत कमी है जोधा बेगम वो खेमा देख रही हैं आप वो आपका खेमा है जिसमें आप रहेंगी और हमारा खेमा यह है हम जानते हैं कि आप हमारे साथ नहीं रह सकती और आप एक बाद चान लें कि हमें भी आपका चेरा देखने का कोई शौक नहीं झाल आपका रहाए्स प्सक्षों